सो ट्रेडर्स डेट है आज का thirteen of April 2023 weekly expiry वाला दिन। सबसे पहले तो यहाँ पर देख लीजिए ऑलमोस्ट थर्टी थाउजेंड कल आपको पता होगा कि मैंने एक ट्रेड लिया हुआ था। अब यहाँ पर ध्यान से ऑब्जर्व कीजिए ट्रेडर्स, देखो सेटअप वगैरह तो मैं SuperSetup आपको बताता हूँ, बट इंटरेस्टिंग पॉइंट मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ। ये जो मैंने ट्रेड लिया था 41,600 कॉल और पुट, मैंने इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं लॉन्ग स्ट्रैडल, ठीक है, लॉन्ग स्ट्रैडल बोला जाता है उसको। सेम स्ट्राइक प्राइस का एट द मनी का मैंने यहाँ पर मंथली एक्सपायरी का यहाँ पर मैंने बाय किया हुआ था। अब उसको मैंने यहाँ पर एग्जिट किया, मतलब ऑलमोस्ट अगर आप यहाँ पर देखते हो तो उसको मैंने इस लेवल्स पे एग्जिट किया था। ऑलमोस्ट थर्टी फाइव थाउजेंड इस पर मेरा लॉस था और forty thirty five thousand profit था और फोर्टी थाउजेंड के आसपास लॉस था मेरा। अगर मैं इसको कैरी फॉरवर्ड भी करता, मतलब अभी भी तक होल्ड करके रखता, तो भी मुझे ये इतना खासा अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पर मुझे नहीं देता था ये। तो यही इशू है कहीं ना कहीं, मतलब दे तो रहा है प्रॉफिट वो लगभग, अगर आप इसको ध्यान से समझोगे तो प्रॉफिट दस हज़ार के आसपास दे रहा है, कोई बड़ा प्रॉफिट नहीं दे रहा है। कि इतना अच्छा मोमेंटम आने के बावजूद भी ऑप्शन के प्राइजेज मूव नहीं हो रहे हैं। उसके बाद फिर मैंने दोबारा ट्राई किया यहाँ पर, अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखते हो, फिर मैंने एक जो नेक्स्ट एक्सपायरी आने वाली है वीकली एक्सपायरी, उसको मैंने ट्राई किया तो वहाँ पर भी कुछ मुझे खास यहाँ पर प्रॉफिट नहीं। तो अल्टीमेटली मुझे इस ट्रेड ने आज के दिन पे प्रॉफिट दिया है। रेस्ट ये जो लॉन्ग स्ट्रैडल मैंने यहाँ पर ट्राई किया उसमें मुझे कुछ भी यहाँ पर नहीं मिला। ऑलमोस्ट थर्टी थाउजेंड के आसपास मैंने बुक किया हुआ है। अब बात करते हैं स्नाइपर के ऊपर। स्नाइपर में बहुत अच्छा मोमेंटम आया था, आपको मैंने कल बताया था कि मैंने कैरी फॉरवर्ड किया हुआ है। अब उसका ट्रेल स्टॉप लॉस जो अपना forty one thousand six six seven के आसपास अपना हिट हो गया। ये सिर्फ मैंने ट्रेड नहीं, आपके सामने मैं कुछ डेटा दिखा देता हूँ। जिन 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 लोगों ने ट्रेड किया था उन्होंने स्नैप्स वगैरह शेयर किए हुए हैं, आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा। बहुत सारे स्नैप्स हैं, एक्सट्रीम स्नैप्स हैं, पूरा वीडियो इसी में ही निकल जाएगा अपना। इतने सारे स्नैप्स यहाँ पर है, किसी ने पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, लाइक बहुत सारे स्नैप्स आपको यहाँ पर देखेंगे। थर्टी सिक्स थाउजेंड ऑलमोस्ट मेरे बराबर ही होगा इनका भी प्रॉफिट। तो बहुत अच्छा अच्छा मोमेंटम लोगों ने कैप्चर किया हुआ है। ये सब स्नाइपर ग्रुप में जो मैं ट्रेड शेयर करता हूँ उनका ये आपको प्रॉफिट्स के स्क्रीनशॉट्स यहाँ पर दिख रहे होंगे। इसके पहले मैं हमने एक ट्रेड ली थी, उसमें हम लोगों का जो लॉस हुआ था वो लगभग आधा हुआ था, मतलब मेरा जो लॉस हुआ था इस पर फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास हुआ था। बट जब अच्छा मोमेंटम आता है तो ऑलमोस्ट हम लोग यहाँ पर अच्छा खासा पैसा निकाल लेते हैं फिफ्टी वन थाउजेंड के। स्नाइपर ट्रेडिंग क्या है, डिटेल्स नीचे दिए हुए हैं, यहाँ पर नंबर फ्लैश हो रहा होगा, आप वहाँ पर कांटेक्ट करके डिटेल ले सकते हो, आप कैसे आप इन ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हो। अब बात करते हैं हमारे सेटअप के ऊपर, आज का SuperSetup क्या था। तो देखो SuperSetup हम लोग यहाँ पर समझेंगे। अब यहाँ पर ध्यान से देखिए ट्रेडर्स, और आपको ये भी याद होगा कि हमने डिस्कस किया था कि नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस है वो ऑलमोस्ट आता है हमारा कहाँ, कल के एनालिसिस वाले वीडियो में हमने डिस्कस किया था, वो आता है हमारा फोर्टी वन नाइन एटी, यहाँ पर रिजेक्शन जहाँ पर मार्केट चल रहा है। तो अब यहाँ पर देखते हैं कि कैसा मूव करता है मार्केट। इस लेवल्स के आसपास अगर कुछ रिजेक्शन, रिजेक्शन दिखता है तो एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पर बन सकती है। ओके, चलो अब बात करते हैं कि सेटअप, आज का सेटअप क्या था। तो उसके लिए आपको देखो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, ये एक जोन मार्क करेंगे, ठीक है। अब यहाँ देखो ट्रेडर्स क्या हो रहा है, ये एक रिजेक्शन आया, ये रिजेक्शन था, ये रिजेक्शन था। अब उसके बाद यहाँ पर एक रिजेक्शन आया एंड फाइनली ये फिफ्थ अटेम्प्ट पे यहाँ पर हमको ब्रेकआउट आया। अब इसको ध्यान से देखना और समझना ट्रेडर्स, ये मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर एक मैं ऐसा ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूँ लाइक दिस, ठीक है। एक तो ये हो गया, एक अटेम्प्ट यहाँ पर आया, बैंक निफ्टी ने अटेम्प्ट किया, फेल हो गया, दूसरा अटेम्प्ट फेल, तीसरा अटेम्प्ट फेल, डिप लगने के बाद चौथा अटेम्प्ट फेल, ये था फिफ्थ अटेम्प्ट, ठीक है। अब यहाँ पर और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर आया है ब्रेकआउट, ठीक है, रिजेक्शन रिजेक्शन रिजेक्शन, ये आ गया हमारा क्या, ये आ गया हमारा यहाँ पर ब्रेकआउट। साथ में ये बॉटम पे देखिए वॉल्यूम्स, ये आपको दिख रहा होगा, इसमें भी इंक्रीमेंट होते हुए आपको दिख रहा है। तो ये बहुत ही अच्छा सेटअप था, इस लेवल्स के आसपास हम एंट्री ले सकते थे। साथ में एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये सिर्फ सुपर सेटअप ऐसा नहीं बनता है ट्रेडर्स। ये देखो बॉटम से लेके टॉप तक मैंने यहाँ पर फिबोनाची ड्रॉ किया, तो यहाँ पर देखो 50% का रिजेक्शन भी बैठ रहा है, ये अप ट्रेंड हो गया और इसका ये छोटा सा रिट्रेसमेंट वाला पार्ट हो गया, ठीक है। यहाँ पर आया हुआ है ये ब्रेकआउट एंट्री इस लेवल्स के आसपास, यहाँ पर ये देखो मैं एंट्री यहाँ पर ड्रॉ कर देता हूँ, दिस इज माई एंट्री, ठीक है। मैंने ट्रेड लिया नहीं है, ध्यान रखिएगा, मैं आपको समझा रहा हूँ इस पॉइंट पे कि ऐसे ऐसे सेटअप्स बनते हैं। स्टॉप लॉस हमको कहाँ रखना था इस केस में, हमको स्टॉप लॉस रखना था, देखो यहाँ, मैं यहाँ नहीं बोल रहा हूँ कि यहाँ नहीं आपको स्टॉप लॉस रखना, आपको स्टॉप लॉस रखना था इस लेवल्स के आसपास, ठीक है। अब देखो फिफ्थ अटेम्प्ट है ये, चलना है तो यहाँ तक चल सक, मतलब यहीं से चलना है इसको, नहीं तो वो थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट करने के बाद ये फिर लोअर हाई बन जाता, मतलब ये high low lower high lower low down trend confirm हो जाता, तो हम लोग को यहाँ पर एक अच्छा खासा सेल ऑफ देखने के लिए मिल सकता था। तो अपना स्टॉप लॉस क्या इस लेवल्स के आसपास आएगा, मतलब हम लोग इसको थोड़ा सा ये इधर रखेंगे। टारगेट वन रेशो टू का हम प्लान कर सकते थे, या तो अगर स्पेसिफिक टारगेट हमको यहाँ पर चाहिए तो स्पेसिफिक टारगेट मैंने आपको बताया था जो रिजेक्शन वाला लेवल है वो 41,980 है। अब देखो आप सोचोगे कि वन रेशो फाइव सर इतनी देर होल्ड वगैरह भी तो करना पड़ेगा, कैसे हम होल्ड कर सकते हैं? देखो मैं पर्सनली होल्ड भी करता हूँ, जब मैं फुल फ्लैज में एकदम ध्यान से कहीं डाइवर्जन वगैरह नहीं है, जैसे स्नाइपर में थोड़ा बहुत मेरा मॉर्निंग में था तो मैंने पर्सनल ट्रेडिंग पर ज़्यादा कुछ किया नहीं, प्लस साथ में मैंने कल का कैरी फॉरवर्ड वगैरह भी पोजीशन किया हुआ था, तो ज़्यादा मैं यहाँ पर फोकस नहीं कर पाया, जो बात है फ्रैंक है। तो ऐसे भी मैंने आर आर रेशो के ऊपर काम किया हुआ है, ठीक है। अगर नहीं तो वन रेशो टू के आसपास तो हमको इजीली इसी लेवल्स के आसपास, मतलब समवेयर अराउंड 10 से 15-20 मिनट के अंदर ही हमको यहाँ पर वन रेशो टू का लेवल यहाँ पर मिल जाता था। तो this was the setup for the today, super setup हम जिसको बोलेंगे, जहां पर तीन कंफर्मेशंस हैं, एक ये नॉर्मल रिजेक्शंस हो गए, साथ में ये ब्रेकआउट आया है, तीसरा अपना यहाँ पर अपना 50% का रिजेक्शन दिख रहा है, चौथा यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कैलकुलेट की जाती है वो है हमारा R R ratio for the day. जो ट्रेड के अंदर आर आर रेशो होता है वो आपका बेस्ट होना चाहिए। यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस होना चाहिए था वन रेशो टू का आप टारगेट अगर इस लेवल्स के आसपास भी आप लगाते तो भी आपका 1.1 के आसपास यहाँ पर आके बैठता है। कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कि आज के दिन पे आपने क्या किया, बाइंग किया या ये मोमेंटम को हर बार सेलिंग सेलिंग करने की कोशिश की है। चार पांच दिन से हमने कवर किया हुआ है कि हमको सिर्फ मार्केट में बाय करना है, सेल वगैरह मत करना। देखो अब इस सिचुएशन पे भी जैसे मैंने आपको एग्जांपल बताया 41,980 के आसपास हमको सेलिंग करना है। क्या ऐसा कुछ भी सेलिंग वाला जोन बना? हाँ, हम सेल कब कर सकते थे ऐसी सिचुएशन में, मैं आपको फ्यूचर रेफरेंस के लिए बता देता हूँ। देखो ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया हमने ऐसा, ठीक है। अब देखो कैसे वो मूव कर रहा है, वो ये मूव ये इसलिए ऐसा मोमेंटम आ रहा है ट्रेडर्स क्योंकि यहाँ पर 42,000 में बहुत लोगों के स्टॉप लॉस पड़े होंगे, ये सब स्टॉप लॉस हिट किए जा रहे हैं। वॉल्यूम्स देखिए यहाँ पर, ठीक है। तो एक जो लेवल हम मार्क करते हैं या डिस, डिस्कस करते हैं, उन लेवल्स के सामने एक्शन दिखना चाहिए कि हाँ बॉस मार्केट ऐसा आया, लेट्स से मैंने कहा कि 41,980 पे सेलिंग का प्लान कर सकते हैं, तो हमको क्या चाहिए, जैसे डबल टॉप पैटर्न बन जाता, ऐसा नीचे आता, या let's say bearish head and shoulder pattern बनता, वो नीचे आता, तो हमको एक ब्रेकडाउन के आसपास शॉर्ट करना था, छोटा सा अपना स्टॉप लॉस आएगा। पर जब ऐसा कुछ यहाँ पर बन नहीं रहा है तो लॉजिक नहीं बनता, जाने दो मार्केट को ऊपर। अब अच्छा खासा 42,000 वाला लेवल ब्रेक हो चुका है, हम क्या कर सकते हैं, ये दोबारा डिप लगाएगा तो यहाँ पर देखेंगे कुछ बाइंग अपॉर्चुनिटी ब्रेकआउट वगैरह कुछ बनता है तो हम बाय का प्लान यहाँ पर ऐसा कर सकते हैं। तो मार्केट से लड़ना नहीं है, मार्केट को सपोर्ट करना। हम क्या करते हैं कि नहीं, हम अज्यूम कर लेते हैं, नहीं नहीं 42,000 है, यहाँ से तो नीचे आएगा ही आएगा। क्या इसने ट्रेंड लाइन जो इसने ये यहाँ पर कंटिन्यूटी दिखाई है, मार्केट ऐसा मूव कर रहा है लाइक दिस, क्या उसने ट्रेंड लाइन ब्रेक किया? नहीं किया, बस इस लेवल्स के आसपास थोड़ा बहुत रिजेक्शन दे दिया, तो ऑब्वियसली यहाँ पर वो देगा। क्यों देगा? उसके पीछे की psychology है। 42,000 हर कोई देख रहा है इस लेवल्स के आसपास, अगर वो उसको और ऊपर की तरफ जाना है तो सिर्फ ऊपर की तरफ जाएगा तो क्या सेलर कोई कॉन्फिडेंस के साथ सेल करेगा? क्या नहीं करेगा। वो क्या सोचेगा, हो सकता है जाए, हो सकता है नहीं जाए। तो उसने क्या किया यहाँ पर देखो रिजेक्शंस दिखाए, ये मल्टीपल रिजेक्शंस दिखाने के बाद लोगों ने सेल किया और उसके बाद आपको ये नतीजा दिख रहा है, ऐसे कैंडल्स बनते हुए दिख रहे हैं। तो ये छोटी छोटी psychology है। लोग बोलते हैं बुक बताओ कौन सा हम लोग बुक पढ़े तो हम लोग ये सब चीज़ें समझे वगैरह, कुछ भी नहीं है, सिर्फ चार्ट्स के ऊपर देखो, ये चार्ट्स के ऊपर सब समझ में आता है। जो भी राउंड, एक होमवर्क देता हूं मैं आपको, ये चाहिए तो अब लॉन्ग वीकेंड है ना, कल छुट्टी है हम लोगों को, जो भी राउंड नंबर जैसे 42,000, 41,000, 40,000 इन लेवल्स के आसपास बहुत टाइम के बाद, मतलब एटलीस्ट 5-10 दिन के बाद जब मार्केट आता है तो कैसे बिहेव करता है, 90% ऑफ द टाइम आपकी psychology वहां से देखो कैसे बनती है, एक बार वो करके देखिए, बहुत बहुत मजा आएगा आपको। और चीज़ें जो है ना आप डिफरेंटली देखना स्टार्ट करोगे, एज एन आपका जब चार्ट रीडिंग स्टाइल बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट हो जाएगा कंपेरेटिवली जो अभी है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Thanks for watching, will see you in the next video.